Hello everyone, welcome to my channel studies video. So students, पिछली video में हमने पढ़ा था changes in a family. आज की इस video में हम उसके क्वेश्चन आंसर्स करने जा रहे हैं। I hope आपने पिछली video देखी हो और अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हुई हो। अगर आपको वो video अभी तक आपने नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक I card और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूँगी। आप पहले उस video को देखें, उसके बाद इस video को देखें ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो। So let's begin our video, that is changes in a family. Okay, Manish live with his parents. Manish अपने पेरेंट्स के साथ रहता है, तो इसे कौन सी फैमिली कहते हैं? ओके, हमने पढ़ा था जिसमें बस बच्चे और उसके पेरेंट्स हो, वो फैमिली को हम कहते हैं nuclear family. Okay, next we move. Ramesh lives with his parents and grandparents. जो रमेश है वो अपने पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स मीन्स अपने मम्मी पापा और दादा दादी के साथ रहता है, उसको हम कौन सी फैमिली कहते हैं? Yes, extended family. Okay, आप मुझे इसके क्वेश्चन आंसर्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख के बता सकते हैं। तब तक मैं यहाँ पे भी लिख रही हूँ, देखते हैं आपके भी आंसर सही होती है या नहीं, आपको कितना अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हुआ है। Lata and Ankit live with their parents, uncles, aunt, cousin and grandparents. जो लता और अंकित है वो अपने पेरेंट्स के साथ, अंकल, आंट, कज़न और ग्रैंड पेरेंट्स के साथ रहते हैं, तो वो कौन सी फैमिली है? Yes, joint family. Okay, Mohit's mother is no more, he lives with his father. जो मोहित की मम्मी है और वो मीन्स नहीं है, डेड हो गया उनका, तो he lives with his father और वो मोहित अब अपने पापा के साथ रहता है बस। तो वो कौन सी फैमिली होगी? Single parents family. Okay, आगे मूव करते हैं। What is the nuclear family? अब ये कुछ क्वेश्चन आंसर है, आइए डिस्कस कर लेते हैं। What is the nuclear family? तो हमें पता है न्यूक्लियर फैमिली क्या होती है, जिसमें बस पेरेंट्स और चिल्ड्रन रहते हैं, उसको हम न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं। मैंने यहाँ लिख भी दिया है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और video को पॉज करके भी आंसर लिख सकते हैं। A family in which parents and their children lives is called a nuclear family. जहाँ पे उस फैमिली में जहाँ बस पेरेंट्स और उनके बच्चे रहते हैं उसको हम न्यूक्लियर फैमिली कहते हैं। Okay, उसके बाद है what is a joint family. Joint family क्या होती है? वो फैमिली जिसमें mummy papa means parents, cousins, uncle aunt, grandparents सब एक साथ रहते हैं, उसको हम जॉइंट फैमिली कहते हैं। तो इसका भी आंसर देख लेते हैं। In some family, parents, children, uncle, aunts, cousins and grandparents live together. Such a family is called a joint family. मैंने बता ही दिया, उस फैमिली में जिसमें parents, children, uncle, aunts, cousins और उनके ग्रैंड पेरेंट्स रहते हैं, उस एक साथ रहते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? जॉइंट फैमिली, और we can say big family. Okay, third भी question, how are family members helpful to one another in a joint family? Family means joint family में सब एक दूसरे की कैसे हेल्प करते हैं, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं, in a joint family there is more economical support, ठीक है। जॉइंट फैमिली में हम इकोनॉमिकल मीन्स इकोनॉमिकल होता है पैसे से, ठीक है, हम पैसे से एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। There is more efficient use of resources. हम जो रिसोर्सेज है मीन्स हमारे पास जो भी सामान है हम उसका बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। Okay, burden is divided amongst the few people rather than just one person. और अगर हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो हमारा जो क्या है बर्डन मीन्स जो हमारे काम है हम एक दूसरे से शेयर करेंगे, तो जहाँ एक इंसान कम से कम एक घंटे में काम कर रहा था वहाँ पे दो इंसान मिलकर वो हाफ एन आवर में कंप्लीट कर सकते हैं। ओके, और इससे क्या होगा, बर्डन भी कम होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, what are the changes that can occur in a family. किस टाइप की चेंजेस हमारी फैमिली में आती है? तो हमने पढ़ा था किस टाइप की चेंजेस आती है जब कोई बेबी जन्म लेता है, या फिर किसी की शादी होती है, या फिर कोई अपने सिटी नेटिव प्लेस को छोड़कर दूसरे सिटीज़ में जाता है फॉर जॉब और हायर एजुकेशन के लिए। तो इसका आंसर देख लेते हैं। In a family many changes take place such as, बहुत सारे चेंजेस होती है जैसे कि when a child born, जब कोई बच्चा जन्म लेता है, when son gets married a new members the wife join the family. जब किसी बच्चे की, किसी लड़के की शादी होती है तो उसके फैमिली में उसकी वाइफ आती है, तो हमारा फैमिली चेंज होता है, थोड़ा एक्सटेंड हो जाता है। When a daughter of a family gets married she lives with her husband, ठीक है। अगर किसी हमारी बेटी की शादी होती है तो वो हमारी फैमिली को छोड़कर अपने हस्बैंड की फैमिली में ज्वाइन करती है, तो हमारा फैमिली यहाँ से स्मॉल हो जाता है और उनकी फैमिली वहाँ पे बिग हो जाती है। Okay, someone is no more or dead means अब कोई इस दुनिया में नहीं रहा तो भी हमारी फैमिली थोड़ी छोटी हो जाती है। When a person move different city or a country, और कोई इंसान डिफरेंट सिटी में जाता है या डिफरेंट कंट्री में जाता है तभी भी हमारी फैमिली चेंज होती है, ठीक है। सो हमने इसके फोर्थ क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लिए हैं। अब सी पार्ट देखते हैं क्या है, नेम the relation. हमें इनके साथ इनका रिलेशन बताना है। Your father's mother, हमारी पापा की मम्मी हमारी कौन होंगी? Yes, grand Mother. Okay, your father mother, sorry your mother's father, हमारी मम्मी के पापा हमारे कौन होंगे? ग्रैंडफादर मीन्स हिंदी में बोल रहे तो नाना। Okay, children of your uncles aunt, children हमारे मीन्स अगर हमारे अंकल आंट के बच्चे हमारे कौन होंगे? हमारे कज़न्स, बहुत सारे होते हैं तो कज़न्स। ओके, यहाँ पे क्या लिखा है? Write the correct words rearranging the following letters. यहाँ पे हमें कुछ rearrange करना पड़ेगा इन वर्ड्स को। सबसे पहले OMHTER, तो क्या बन सकता है ये? सोचो। Yes, mother, MOTHER। Okay, so हमने बना लिया। क्या वर्ड बनाइए? Mother means mummy. CUELIN, ये क्या बन सकता है? Yes, uncle, UNCLE, uncle. Uncle कोई भी हो सकते, हमारे पापा के भाई। ओके, उसके बाद है ICSONU, ये क्या होगा? Cousins, COUSINS, cousins. यहाँ पे वैसे S और एक नहीं है तो हम कज़न्स जस्ट लिखेंगे। UTNA, ये क्या बनेगा? Aunt, AUNT, aunt. Okay, उसके बाद है TRAFHE, तो ये क्या बनेगा? Father, FATHER, father means papa. Okay, so आज के इस video में हमने क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट कर लिया और इससे पहली video में हमने चैप्टर्स रीड कर लिया, समझ लिया अच्छी तरीके से। सो आप अच्छे से देखिएगा और घर में रहिए। Be safe, be happy, bye bye.